Hello everyone, welcome back. जैसे कि दोस्तों ट्रेडिंग दो तरीके से होता है, एक होता है टेक्निकल एनालिसिस, दूसरा होता है Fundamental analysis. तो ये वीडियो में हम समझेंगे कि क्या हम इंडिकेटर की मदद से हम fundamental analysis का डेटा और स्टॉक के हम इजीली हमारे चार्ट के ऊपर देख सकते हैं कि नहीं। मैं कुछ यहाँ पे सर्च कर रहा था पीई रेशियो के ऊपर, तो मुझे दो इंडिकेटर अच्छे यहाँ पे बने बनाए मिले हुए हैं, तो मैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये छोटे से वीडियो में हम समझेंगे दो इंडिकेटर और फिर आप चूज़ करना आपके लिए कौन सा सही है और आप उसको वो यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे पहले स्टार्ट करेंगे, इंडिकेटर पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्या लिखेंगे, पहले फंडामेंटल का लिखेंगे, फंडामेंटल लेबल। तो आप जो यहाँ पे आप देख रहे हो फंडामेंटल लेबल का जो उन्होंने जो बनाया है बिन्या गोप करके जिन्होंने ये बनाया हो, आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे पहला इंडिकेटर मिल जाएगा आपके चार्ट पे। तो ये क्या बता रहा है आप देखोगे तो फंडामेंटल में और रेशियो दोनों बता रहा है, रेवेन्यू है, नेट इनकम है, अर्निंग पर शेयर है, टोटल एसेट है, फ्री कैश कितना है, टोटल डेप्ट है, डिविडेंड का इसका पेमेंट का क्या है, ये पीई रेशियो, पूरा डिटेल जो लोग फंडामेंटल यूज़ करते हैं उनको यहाँ पे मिल जाता है। इसका एडिट भी हाँ, देखते हैं सेटिंग में क्या है, यहाँ पे इन्होंने क्या दिया है। तो इन्होंने यहाँ पे पूरा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है जहाँ पे आप कुछ भी ऐड कर सकते हो। तो ये जो है वही आपको यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा और ये भी फ्री है, तो आप कोई भी जो जिसको भी ऐड करना है वो ऐड कर सकते हो। जो मैंने बताया कि आप यहाँ पे इंडिकेटर में जाके ऐड कर सकते हो। जैसे ही आप यहाँ पे स्टॉक चेंज करोगे ये आपका पूरा यहाँ पे चेंज हो जाएगा, जो हमने अभी देखा। जैसे कि यहाँ पे फ्री कैश कैश कितना है 8469 मिलियन। वही चीज़ अगर मैं यहाँ पे आरईसी में जाके देखता हूँ तो ये आ जाता है आरईसी के हिसाब से यहाँ पे फ्री कैश 172605, पी इसका रेशियो 11 का है, ये यहाँ पे दिखाई देता है। तो अगर आप फंडामेंटल यूज़ कर सक करते हो तो ये आपके लिए एक सही रहेगा। अब यहाँ पे हम समझते हैं सेकंड वाला। सेकंड वाला थोड़ा मुझे काफ़ी अच्छा सा लगा था तो मैं वो आपको शेयर करता हूँ। फाइनेंशियल बॉक्स है शायद, या ओके सॉरी। तो सेकंड जो है वो है फाइनेंशियल बॉक्स करके है, जिस जिन्होंने यहाँ पे बनाया वो है के जी I F one two three करके है। तो जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे वो आपके चार्ट पे आ जाएगा। तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया है कि आर एस आई के नीचे ही दिया है। तो अगर आपको यहाँ पे आपका चार्ट क्लीन रखना है तो ये यूज़ कर सकते हो, जिसका यहाँ पे पूरा डिटेल आपको फाइनेंशियल स्कोर के साथ मिल जाता है। यहाँ पे एबिटा भी दिया है, मार्जिन क्या है, आर ओ ई क्या है, कैश डेप्ट का रेशियो दिया है, डेप्ट इक्विटी है, करंट रेशियो है, पीई है, पीएस है, फिर यहाँ पे ईपीएस भी दिया हुआ है, अर्निंग पर शेयर के हिसाब से दिया है। बुक जो शेयर होल्डिंग रहता है वो यहाँ पे बताया हुआ है। और जो इसका रेवेन्यू परसेंटेज के बाद यहाँ पे क्या चेंज हुआ है प्रीवियसली क्वार्टर के साथ, वो हमें यहाँ पे बताया गया है। इसको हम समझते हैं क्या यहाँ पे ये सेटिंग में अलाउ करते हैं कि नहीं। तो सेटिंग में तो यहाँ पे खाली उन्होंने कलर्स ही दिया है। अगर आपको यहाँ पे ये कलर्स ब्लैक कर देना है तो भी आप कर सकते हो। तो वो यहाँ पे एक आपको मिल जाता है कि हाँ यहाँ पे इस हिसाब से आपको ये डेटा मिलेगा। बाकी चीज़ तो नॉर्मल है, यहाँ पे फाइनेंशियल है, ये क्वार्टरली है और ये ईयरली है। तो जैसे अगर यहाँ पे चेंज करेंगे तो ईयर एंड ईयर का कंपैरिजन यहाँ पे आपके साथ आ जाएगा और यहाँ पे क्वार्टरली करेंगे तो ये क्वार्टरली चेंज हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे ये एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ पे टेबल है, अगर नहीं चाहिए तो टेबल ऐसे अनटिक कर सकते हो। तो दोस्तों ये है छोटा सा video for the fundamental analysis के दो इंडिकेटर। तो आप मैं दोनों नाम जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि एक है फाइनेंशियल बॉक्स है, दूसरा है फंडामेंटल लेबल। ये दो आप फ्री है, यूज़ कर सकते हो आपके हिसाब से। और वीडियो अच्छा लगा तो please don't forget to like and share. Thank you, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.